Hello students, welcome to my channel. तो students, TYBcom semester 6 advance accountancy and auditing का जो पेपर है उसके लिए DECISION MAKING करके जो चैप्टर है आपका, जो कि बहुत डिमांडेड चैप्टर है, बहुत सारे स्टूडेंट मुझे बार बार कमेंट कर रहे हैं कि सर DECISION MAKING, तो अब आपको DECISION MAKING का जो फुल चैप्टर है वो मैं यहाँ पर कंप्लीट करवाऊंगा और विथ इन वन वीक, ओके, मतलब एक वीक के अंदर पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ईच एंड एवरीथिंग। ओके, मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ एक वीक के अंदर पूरा चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सब कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, किस हिसाब से कंप्लीट करना पहले इस वीडियो को एंड तक देख लेना, क्योंकि इसके अंदर जो डिटेल्स है उसके हिसाब से वो सारे वीडियो अपलोड होते रहेंगे। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आपका पॉइंट है DECISION MAKING का, उसमें आपको एक पॉइंट है जैसे ब्रेक इवन पॉइंट। वैसे DECISION MAKING में बहुत सारे पॉइंट होते हैं, लेकिन आपको करंटली अभी ब्रेक इवन पॉइंट का जो टॉपिक है उसके पर ही क्वेश्चन आपको पूछते हैं TYBCom में। ठीक है, बाकी और भी बहुत सारे डिसीजन होते हैं वो आपको यहाँ पर पूछते नहीं आपके सिलेबस के अंदर। तो सबसे पहले ब्रेक इवन पॉइंट, और ब्रेक इवन पॉइंट में किस हिसाब से मैं आपको चैप्टर कंप्लीट करवाऊंगा, तो आपकी बुक्स के सारे practical question, full chapter of decision making, break even point and CVP analysis, मतलब जितने भी इस चैप्टर के आपके सिलेबस में है उस सारे क्वेश्चन को मैं यहाँ पर करवाऊंगा आपकी बुक्स के, each and every question. Okay, अब कैसे और कब से स्टार्ट होने वाला है, तो फ्रॉम द 26 अप्रैल 2021 से मैं स्टार्ट करूंगा इसको। डेट याद रख लेना, अगर मिस करोगे तो बहुत बड़ी गलती कर सकते हो आप। तो देखो 26 अप्रैल 2021 से मैं ये स्टार्ट करूंगा। ओके, और यहाँ पर एक और ख़ास बात, डेली दो वीडियो लेक्चर अपलोड होंगे, और सुन लेना लास्ट तक, डेली दो वीडियो लेक्चर अपलोड होंगे। Nine A M to nine A M से एक वीडियो अपलोड होगा और वो एट पी एम को एक वीडियो अपलोड होगा। मतलब एक वीडियो मॉर्निंग में नौ बजे और एक वीडियो इवनिंग में आठ बजे अपलोड होगा। लेकिन ध्यान से सुनना, ये जो आपका टाइमिंग है वो नोट कर लेना। और एक ख़ास चीज़, वीडियो अवेलेबल रहेगा चैनल पर ओनली फॉर वन आवर।
ओनली फॉर वन आवर ही ये वीडियो अपलोड होगा, ठीक है। जैसे कि 9 बजे वीडियो अपलोड हुआ तो 9 बजे से 10 बजे के बीच में आपको वीडियो देख लेना चाहिए, ठीक है। और 8 बजे इवनिंग में जैसे अपलोड होगा तो 8 से लेके इवनिंग में 9 बजे तक आपको वो वीडियो कंप्लीट कर लेना पड़ेगा, ठीक है। क्यों मैं इस तरीके से रख रहा हूँ उसके पीछे बहुत बड़ा एक रीज़न है, क्योंकि मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और फिर बहुत सारे स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि वीडियो तो हम एनी टाइम देख सकते हैं ना, तो एग्ज़ाम के टाइम पे ही देख लेंगे, ठीक है, एग्ज़ाम के टाइम पे ही देख लेंगे और एग्ज़ाम के टाइम पे प्रिपरेशन कर लेंगे, फिर उसका कोई बेनिफिट नहीं होता, ठीक है, उसका कोई बेनिफिट नहीं होता। मैं कितने दिन से लास्ट देख रहा हूँ कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ये सोच के मतलब हो रहे कि जब एग्ज़ाम होगी तब हम प्रिपरेशन करेंगे, वो प्रिपरेशन में मतलब उस प्रिपरेशन का कोई फाइनल रिजल्ट नहीं बाहर आता, ठीक है। प्रिपरेशन अगर टाइम पे नहीं होती तो ये चैप्टर आपको पता है कि बहुत प्रॉब्लम करने वाला है। जो स्टूडेंट फेल है, जो TYBCom में सेमेस्टर सिक्स में केटी है, उनको एक बार जाके पूछ लेना ये चैप्टर किस हिसाब से एग्जाम में पूछते हैं। और अगर चलो आपकी आंखें यहाँ पर नहीं खुलती है ना, तो एक काम करना, प्रीवियस ईयर के 2018-19 के पेपर डाउनलोड करके देख लेना। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel की लिंक दे रखी है, उधर भी जाके आप देख सकते हो, मैंने वहाँ पर पेपर अपलोड करके रखे, कैसे क्वेश्चन उसके है सॉल्व करके दिखा देना। तो पेपर सॉल्व करने के लिए आपको बेसिक कॉन्सेप्ट आना बहुत ज़रूरी है, तो बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ मैं ये चैप्टर कंप्लीट करवाऊंगा। और ये टाइमिंग के एक घंटे के बाद वो वीडियो आपके चैनल से डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है, मेरी चैनल से डिसअपियर हो जाएगा। मतलब after one hour video will be available for the members only. मतलब मेरी चैनल के जो मेंबरशिप जिसने ले रखी है सिर्फ उसी स्टूडेंट के लिए वो वीडियो फिर अवेलेबल रहेगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, बाकी सबके लिए नाइन टू टेन और एट टू नाइन मॉर्निंग में और इवनिंग में सबके लिए अवेलेबल है वीडियो। और ये इसलिए मैंने रखा है ताकि आप वीडियो टाइम टू टाइम देख के अपनी प्रिपरेशन करो, ठीक है। क्योंकि अगर लास्ट में अगर आप देखते हो, ठीक है, और फिर उसका कोई रिजल्ट बाहर नहीं आता, ठीक है, उससे बेटर है कि आप एक क्लासेस एनवायरनमेंट को कंटिन्यू रखो, जैसे हम क्लास अटेंड करते हैं एक एक घंटे का, ठीक है। अगर आप अगर चलो कोविड नाइन्टीन के कारण आप सब लोग अभी क्लास अटेंड नहीं कर पा रहे हो, अगर आप कहीं भी ट्यूशन वगैरह जाते हो तो वहाँ पर अगर ऑफलाइन क्लास होता तो कैसे हम रेगुलर क्लासेस में जाते हैं, उस स्ट्रेटेजी को अगर पूरा फॉलो किया जाए तो इसके हिसाब से मैंने ये रखा है कि आपको वीडियो सिर्फ एक घंटे के लिए दिया जाएगा और वो मॉर्निंग में और एक वो इवनिंग में, ओके।
दोनों वीडियो अलग अलग हो गए, मतलब मॉर्निंग में जो सेशन चलेगा उसके बाद का नेक्स्ट सेशन इवनिंग में चलेगा आठ बजे। और आपकी जो बुक है उसके ए टू जेड सारे क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, A to Z. Okay, A to Z मतलब जितने भी क्वेश्चन है वो सारे सॉल्व करवाऊंगा विथ फॉर्मूला एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है। तो अगर आप टाइम टू टाइम अगर ये वीडियो को देख लेते हो, ठीक है, तो आपकी ये चैप्टर की प्रिपरेशन पूरी कंप्लीट हो जाएगी। और एक और ख़ास बात, जैसे कि आपका जो कैश बजट का क्वेश्चन है वो तो चलता ही जाएगा, वो तो मैं धीरे धीरे उसके एक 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 क्वेश्चन अपलोड करता ही जाऊंगा। लेकिन मैंने उससे यही देखा कि बहुत सारे स्टूडेंट ये सोच के उसको अभी अवॉइड कर रहे कि जब एग्ज़ाम होगी तब देख लेंगे। देखो एग्ज़ाम होने वाली है ये कंफर्म है, क्योंकि पिछले साल भी यही सेम सिचुएशन बनी थी। तो पिछले साल TYBCom के सिक्स सेम और फिफ्थ सेम जो केटी वाले रेगुलर वाले जितने भी स्टूडेंट थे उन सबकी एग्जाम हुई थी पिछले साल भी, क्योंकि यूनिवर्सिटी की अंदर TYBCom के मास प्रमोशन का कोई भी प्रोविज़न नहीं है, ठीक है। यूजीसी उसको अप्रूवल भी नहीं देने वाली। मतलब आप प्रिपरेशन रखो, टाइम टू टाइम एग्जाम जब अपना टाइम होगा, जब सिचुएशन नॉर्मल होगी तब होने वाली है, तो उसको काम आएगा, ठीक है। तो ये टाइम या नोट कर लेना और फिर उसी टाइम के हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन कर लेना, ओके। तो ब्रेक इवन पॉइंट पूरा कंप्लीट हो जाएगा विद इन वन वीक, मतलब टोटल 16 से लेके 18 वीडियो रहेंगे, ठीक है। डेली दो अपलोड होंगे, ओके। चलिए तो take care and good bye.